जिले के उमरखेड़ तालुका में ढांडकी से 25 किलोमीटर की दूरी पर और विदर्भ मराठवाड़ा की सीमा पर स्थित सहस्त्रकुंड जलप्रपात पर्यटन के लिए आकर्षण है। बारिश में ये सहस्त्रकुंड पानी से भर चुका है, इसीलिए इस मनमोहक दृश्य को देख पर्यटक मंत्रमुग्ध हो रहे हैं। बारिश शुरू होते ही सैलानी सहस्त्रकुंड जलप्रपात को देखने के लिए बेताब रहते हैं। 30 से 40 फीट नीचे गिरते झरने को देखने के लिए इस समय पर्यटकों की भीड़ उमड़ रही है। सहस्त्रकुंड के पास भगवान महादेव का मंदिर है। साथ ही मंदिर की तलहटी में पैनगंगा नदी, बेसिन और काले पत्थर के पत्थर की जीवंतता और उनके ऐतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व ने इस स्थान को एक विशेष महत्व दिया है। विदर्भ, मराठवाड़ा, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के पर्यटक इस खूबसूरत नदी को देखने के लिए उमड़ रहे हैं। जलप्रपात के मनोरम दृश्य को देखने के लिए प्रशासन ने ऊंचे-ऊंचे टावरों का निर्माण किया है। पर्यटक वहां से सेल्फी लेने का मजा ले रहे हैं। सहस्त्रकुंड जलप्रपात के तट पर एक सुंदर उद्यान बनाया गया है। इस गार्डन में अलग-अलग रंग की तितलियां पर्यटकों को हमेशा आकर्षित करती है, इसलिए सहस्त्रकुंड ने पर्यटकों को आकर्षित किया है।
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार, आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है।
बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। अभ्युदय पाइल्स लेजर हॉस्पिटल, लोहार समाज भवन के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, नागपुर। कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com।